हाई भाई लोग आज हम वीडियो लेके हैं गोल्ड शॉट 489 की रिव्यू की और हम इस वीडियो में देखेंगे कि यह शॉट जो है कितना प्रैक्टिकल है इसकी टाइमिंग पोजिशन ट्रिक्स और आपको बाय करना चाहिए के नहीं तो स्टार्ट करते हैं गोल्ड शॉट 489 गिव्यू सबसे पहले इसको शॉट बुक में देखेंगे और शॉट बुक के अंदर अगर इसको देखा जाए तो यह जो शॉट है यह 12 पीम का शॉट है और most probably यह बैक फुट पर लगेगा और 115 प्लस मीटर जो है इसकी रेंज है तो that means कि यह शॉट तोड़ डिफिकल् करके कि यह exactly कहां adjust होता है शॉट मैप में अगर इसको देखा जाए तो 12 पीम पे मैंने देखा यह front foot पे बिल्कुल adjust नहीं होता तो that means to say कि यह front foot का shot नहीं है यह back foot पे shot जो है यह आपका adjust होगा और ना ही special और advance button पे यह set होगा तो आपने इसको back foot पे जो है वो set करना है यह back foot पे खेला जाएगा और यह back foot पे ही set होगा और तमाम batsmen के लिए हम set कर लेते हैं preset 1, preset 2 पे ताके हम इसको जितने भी batsmen है हमारे सब को देख सकें कि वो किस तरह इसको shot को execute करते हैं और यह shot जो है कितना effective है real time match में और इस shot को खेलना कितना easy है या difficult है तो हम वो देखते हैं त इसकी position जैसे के shot को देख के लगता है कि आपको अपने body के close जो है वो रखनी है अब यह देखें baller ने हमें ball किया तो हमने क्या किया है कि हमने weight किया ball जो है angle से जो है out जाएगी तो हम खड़े रहे और अपनी जगा से हमने इसको खेल दिया और यह देखें perfect time हुआ बट still य नहीं है कि यह six होगा और आपने position ऐसे एक रखनी है कि body के करीब हो ball तो connect हो जाएगा अब देखें baller है इन्होंने हमें ball की है यह out swing कर रहे है अब हम अपनी जगा जो है महां खड़े रहे अब हमने क्या किया कि ball जब आ रही है तो उसको हमने अपनी जगा से खड़े करेंगे तो generally timing क्रिक्स की है कि आपने इसको early खेलना है यह early shot है although I was thinking कि late shot होगा लेकिन यह early shot है अब देखें baller ने हमें ball किये हमने wait किया ball हाथ से release हो यह बटन दबा दिया यह जो pace time का slow ही था तो उसके comparison में यह काफी early shot है आपने इसको early खेलना है तो यह shot perfect time होगा और यह shot भी perfect time हुए but still यह 40 हो गया तो that means to say कि इस shot की जो effectiveness है वो थोड़ी कम है आपको six के लिए perfect bet से shot मानना पड़ेगा और perfect timing करनी पड़ेगी medium fast baller पे देख लेते हैं और यह जो shot है यह सिफ shot ball cable shot ball के लिए होता है तो आप देखें shot ball है इन्होंने ball की हाथ से release हो और आप button दबा गया हमने और देखें यह हमने freeze भी किया वा था और यह देखें connect हो गया और perfect timing के बाद भी still four हो गया तो that means to say कि आपने इसको ऐसे early खेलना है limitations इस shot की बहुत सारी हैं यह मैंने note किया अगर आपको baller जो है वो yorker ball कराएगा तो definitely यह connect नहीं होगा आपको full balls पे भी यह connect नही होगा और तो बहुत जादा इसकी limitations है आपको यह bouncers पे ही connect होगा और bouncers भी पीछे होंगे तो connect होगा यह इसकी short की limitations है तो आपने इसका ध्यान रखना है practicality की बात की जाए तो इसकी practical scenarios कम है और वह यह है कि आपको bouncer पीछे हो या cutter जो है ball वह पीछे हो अगर swing होगी तो नही connect होगा cutter पे connect हो जाएगा अगर ball जो है bouncer के level पे है अब मैं conclusion की बात करूँ तो मुझे यह short बढ़िया नहीं लगा और मैं इसको rate high नहीं करता overall rating की बात की जाए तो मैं इसको जो है 2 out of 10 दूँगा because इसलिए कि पोजिशन भी tough है ball अगर body से बाहर जा रही है तो आपको आइन नहीं करना चाहिए आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी होगी टेक क्याए गाइस तैंक यू सो मच